नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम इस वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं आपके Hindi Pedagogy के Most Important Question जो भी आपके रहते हैं। इस पूरी सिंगल वीडियो में मैं आपके Hindi Pedagogy के सारे Most Important Question कवर करवा दूंगा। तो इसी पूरी वीडियो में हम सारे क्वेश्चन कवर कर लेंगे। एक मैसेज सभी बच्चों के लिए जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछना चाहते हैं अपनी Pedagogy से रिलेटेड, क्योंकि मेरे पास Pedagogy का कोई भी कंटेंट नहीं है, लेकिन अगर आप जैसे कि ये स्टूडेंट ने एक PDF सेंड करी है अपनी Hindi Pedagogy की, अगर आप ऐसे ही अपने मॉडल की PDF बनाकर telegram group में सेंड कर देंगे और telegram group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर ज्वाइन हो जाइएगा, ठीक है। अगर आप टेलीग्राम में अपने मॉडल की ऐसी PDF सेंड कर देंगे बनाकर मुझे, तो मैं आपके Most Important Question Pedagogy के बता सकता हूँ, क्योंकि इसका रीज़न ये है क्योंकि मेरे पास Pedagogy का कोई भी कंटेंट नहीं है। तो ये एक बच्चे ने मुझे सेंड करी है जो कि Hindi Pedagogy की है, तो उसकी वजह से और जितने भी BEd 1st Year के Hindi Pedagogy के बच्चे हैं उनकी हेल्प हो जाएगी, ठीक है। तो अगर आप ऐसे ही कर देंगे, टेला-, telegram group में सेंड कर देंगे अपने Pedagogy के सब्जेक्ट की PDF बनाकर, तो मैं आपके भी Most Important Question आपके सारे बता दूंगा, क्योंकि अब काफ़ी कम समय है और एग्जाम आपके आने वाले हैं। तो जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट आपके वही आने वाले हैं। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और Hindi Pedagogy के क्वेश्चन देखते हैं कौन से हैं। क्वेश्चन काफ़ी सारे हैं तो थोड़ा तेज़ी से करेंगे। यूनिट फर्स्ट का करते हैं शुरू। तो पहला क्वेश्चन जो आपका Hindi Pedagogy का इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका ये है कि हिंदी भाषा की वैज्ञानिकता व संपन्नता पर एक निबंध लिखिए। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका यूनिट फर्स्ट का आपका Hindi Pedagogy में इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि भाषा क्या, भाषा का क्या आशय है, भाषा के विभिन्न आधारों का वर्णन करते हुए मनुष्य के व्यक्तिगत एवं सामाजिक जीवन में भाषा के महत्व पर विस्तार से प्रकाश डालिए। तो ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपोर्टेंट आपका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका ये है, एक ही क्वेश्चन है ये कि मातृ, मातृभाषा शिक्षण का क्या महत्व है, मातृभाषा शिक्षण का महत्व स्पष्ट कीजिए या जीवन में मातृभाषा का महत्व प्रतिपादित कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट आपका यूनिट फर्स्ट का आपका Hindi Pedagogy में आपका रहता है, ठीक है। चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा जिससे कि आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है हिंदी Hindi Pedagogy का वो आपका यह है कि भाषा शिक्षण के विभिन्न सिद्धांतों का संक्षेप में वर्णन कीजिए। जितने भी क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ फटाफट से अपने मॉडल में टिक करते हुए चलिएगा साथ साथ। क्वेश्चन काफ़ी सारे हैं जिससे कि आप इस पूरी सिंगल वीडियो में सारे क्वेश्चन आप फटाफट से देख पाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि भाषा एक कला है, स्पष्ट कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका यह है कि वाचन कौशल से क्या तात्पर्य है, यह कितने प्रकार का होता है। ये आपका क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है कि श्रवण दक्षता के लिए कौन सी योग्यताएं अपेक्षित हैं, एक शिक्षक के रूप में आप छात्रों में श्रवण दक्षता का विकास कैसे करेंगे। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट आपका Hindi Pedagogy का आपका रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा Hindi Pedagogy का वो आपका ये है कि वाचन शिक्षण की विभिन्न विधियों का संक्षेप में वर्णन कीजिए, ठीक है। जितने क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ फटाफट से टिक करते हुए चलेगा। तो और जो भी बच्चे हैं जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछना चाहते हैं Pedagogy के, वो अपने मॉडल की फ़ोटोज़ PDF बनाकर telegram group में शेयर कर सकते हैं, जिससे कि मैं आपके भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Pedagogy के बता पाऊँ, क्योंकि आपके दस सब्जेक्ट रहते हैं Pedagogy के, वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं और मेरे पास एक भी मॉडल नहीं है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका ये है कि सस्वर वाचन की दो प्रमुख विशेषताएं लिखें। ये क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि वाचन के प्रमुख प्रकारों को समझाइए, मौन वाचन के प्रकार लिखिए या आदर्श वाचन से क्या अभिप्राय है। ये क्वेश्चन आपके तीनों काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट आपके रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। यूनिट फर्स्ट आपकी कंप्लीट हो चुकी है। यूनिट फर्स्ट में वही इंपॉर्टेंट थे जितने थे। यूनिट सेकंड की बात करते हैं। यूनिट सेकंड में जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, जूनियर स्तर पर मातृभाषा शिक्षण के उद्देश्य का निर्धारित कीजिए, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है। तमिलनाडु एवं केरल जैसी दक्षिण भारतीय राज्यों में हिंदी भाषा शिक्षण के प्रमुख उद्देश्य क्या होने चाहिए, ये आपका क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है जो कि आपका यूनिट टू के रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, ज्ञानात्मक शैक्षिक उद्देश्यों का वर्गीकरण करते हुए संक्षिप्त वर्णन कीजिए या ज्ञान ज्ञान एवं बोध उद्देश्यों में अंतर बताइए। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है, यूनिट सेकंड का। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की जो कि आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। यूनिट थर्ड, यूनिट सेकंड के जो इंपॉर्टेंट थे वो उतने ही थे, ठीक है। यूनिट थर्ड स्टार्ट हो चुकी है। यूनिट थर्ड में देखते हैं आपके कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। यूनिट थर्ड में जो क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि बच्चे अशुद्ध उच्चारण क्यों करते हैं, इसे आप कैसे दूर करेंगे, ये आपका क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। उच्चारण दोषों के प्रमुख कारण लिखिए, तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा यूनिट थर्ड का आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट थर्ड का Hindi Pedagogy में, वो आपका रहेगा ये ये आपका श्रुत श्रुतलेख क्या है, ये आपका क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। टिप्पणी लिखिए, यानी कि श्रु श्रुतलिपि अथवा श्रुतलेख अथवा लेखन मापनी पर आपको टिप्पणी लिखनी है, ये क्वेश्चन आपका आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा काफ़ी ज़्यादा वो आपका यह है कि वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ कौन कौन सी होती कौन सी हैं, ये आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका क्वेश्चन रहेगा। माध्यमिक स्तर पर हिंदी में की जाने वाली सामान्य वर्तनी त्रुटियों का उल्लेख कीजिए, वर्तनीगत त्रुटियों के कारण कौन कौन से हैं, क्या आप आप अध्यापक के रूप में इन त्रुटियों का समाधान हेतु क्या सुझाव देंगे, तो ये क्वेश्चन आपका दोनों इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, सूक्ष्म शिक्षण। सूक्ष्म शिक्षण की प्रक्रिया के सोपान लिखिए, काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट है। और सूक्ष्म शिक्षण से क्या तात्पर्य है, उद्देश्य व स्वरूप लिखिए। ये दोनों क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट है जो कि यूनिट थर्ड में आपके Hindi Pedagogy में रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, निम्नलिखित कौशलों के विकास के लिए सूक्ष्म शिक्षण पाठ योजना का निर्माण कीजिए। प्रस्तावना कौशल, प्रश्न कौशल, व्याख्यान कौशल, उद्दीपन परिवर्तन, उद्दीपन परिवर्तन कौशल के घटक लिखिए। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है ये आपका क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, श्रुति लेख एवं सुलेख में प्रमुख अंतर है ना। श्रुति लेख एवं सुलेख में अंतर स्पष्ट कीजिए। ये क्वेश्चन आपका वेरी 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 इंपॉर्टेंट आपका ये रहता है, ठीक है। इसको भी लर्न करना है फटाफट से, जो भी मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ टिक करते हुए चलिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये रहेगा, सूक्ष्म शिक्षण के स्वरूप को समझाइए तथा सूक्ष्म शिक्षण के स्वरूप के पदों के बारे में लिखिए, सूक्ष्म शिक्षण के स्वरूप को बताइए। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। यूनिट थर्ड आपकी कंप्लीट हो चुकी है, यूनिट फोर स्टार्ट हो चुकी है। यूनिट फोर में देखते हैं आपके कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। गद्य शिक्षण में कठिन शब्दों के अर्थ स्पष्ट करने की विभिन्न विधियों का उदाहरण सहित लिखिए। गद्य शिक्षण अंग कौन कौन से हैं, गद्य शिक्षण में कठिन शब्दों की व्याख्या हेतु कौन कौन सी युक्तियों का प्रयोग किया जाता है, उदाहरण सहित बताइए। तो ये क्वेश्चन आपके दोनों काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट आपके रहते हैं यूनिट फोर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका कौन सा इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका ये है, माध्यमिक स्तर पर पद शिक्षण के प्रमुख उद्देश्य निर्धारित कीजिए। पद शिक्षण की प्रमुख विधियां कौन-कौन सी हैं, माध्यमिक स्तर पर इनमें से कौन सी विधि सर्वोपयुक्त है और क्यों। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका यूनिट फोर का आपका इंपॉर्टेंट रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है कि निगमन प्रणाली और आगमन प्रणाली में अंतर बताइए, व्याकरण शिक्षण के प्रमुख उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा दोनों इंपॉर्टेंट आपके रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यूनिट फोर के जो आपके इंपॉर्टेंट रहेगा वो ये हैं, दोनों क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। व्याकरण भाषा का अनुशासन है, स्पष्ट कीजिए। व्याकरण भाषा रूपी अश्व का नियंता है, स्पष्ट कीजिए, है ना। तो ये आपके क्वेश्चन दोनों इंपॉर्टेंट रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, रचना शिक्षण की प्रचलित प्रणाली का आकलन करते हुए आदर्श प्रणाली का निरूपण कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट फोर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फोर में, वो आपका ये है कि रचना शिक्षण के मुख्य उद्देश्य क्या है। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है। रचना शिक्षण के प्रमुख उद्देश्यों का उल्लेख कीजिए। ये भी आपका दोनों क्वेश्चन आपके काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, देखते हैं कौन सा क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपका जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, कक्षा सात के कक्षा सात के छात्र के लिए होली प्रकरण पर एक निबंध की पाठ योजना बनाए। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फोर का वो आपका ये रहेगा, हिंदी शिक्षण में द्रुत पाठ का महत्व बताइए। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, यानी कि द्रुत पाठ से क्या आशय है, इसके प्रमुख उद्देश्य क्या हैं, कक्षा सात के छात्र के लिए द्रुत पाठ शिक्षण हेतु आप कौन सी विधि अपनाएंगे, तर्क सहित उत्तर दीजिए। तो ये क्वेश्चन आपके दोनों काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं यूनिट फोर के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, हिंदी भाषा शिक्षण में संरचनात्मक पद्धति का अर्थ बताइए, परिभाषित कीजिए। हिंदी भाषा शिक्षण की आधुनिक विधि के उपयोग पर एक लघु निबंध लिखे। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, क्वेश्चन एक ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है दोनों। हिंदी शिक्षण में पाठ योजना की क्या उपयोगिता है, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और पाठ योजना का अर्थ, आवश्यकता एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। वेरी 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 इंपॉर्टेंट आपका ये वाले दोनों क्वेश्चन है यूनिट फोर के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कौन सा आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, गद्य शिक्षण एवं पद शिक्षण में अंतर कीजिए। ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट आपका रहता है यूनिट फोर का। नेक्स्ट क्वेश्चन की देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है यूनिट फोर का, आई थिंक यूनिट फोर आपकी कंप्लीट हो चुके हैं, इतने ही यूनिट फोर में आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे। यूनिट फाइव में देखते हैं आपके कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं। यूनिट फाइव में जो आपके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे वो आपका ये है कि हिंदी भाषा शिक्षण में दृश्य श्रव्य उपकरणों का उपयोग किस प्रकार महत्वपूर्ण है और हिंदी शिक्षण में दृश्य श्रव्य सामग्री का महत्व बताइए। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं यूनिट फाइव में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये रहेगा, हिंदी भाषा के शिक्षण में पाठ्य पुस्तक की उपयोगिता, गुण एवं दोषों की विवेचना कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये रहता है यूनिट फाइव का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका रहेगा ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका रहेगा, हिंदी शिक्षण में आईसीटी का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट फाइव का।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा, वो आपका ये रहेगा, पाठ्य सहगामी क्रियाओं से आप क्या समझते हैं? एक हिंदी शिक्षक के रूप में आप अपने छात्रों के लिए हिंदी शिक्षण को रोचक बनाने के लिए किन पाठ्य सामग्री क्रियाओं का उपयोग करेंगे, तर्क सहित स्पष्ट कीजिए। या फिर ऐसे भी आ सकता है, हिंदी शिक्षण में पाठ्य हिंदी शिक्षण में पाठ्यक्रम सहगामी क्रियाओं का महत्व प्रतिपादित कीजिए। किन्हीं दो सहगामी क्रियाओं के विषय में बताते हुए स्पष्ट कीजिए कि शिक्षक पाठ्य पुस्तकों के साथ उन क्रियाओं का प्रयोग किस प्रकार करेंगे। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट आपके रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है वो आपका ये है कि हिंदी शिक्षण में भाषा प्रयोगशाला के महत्व को स्पष्ट कीजिए। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी आपका रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हिंदी शिक्षण में भाषा प्रयोगशाला की उपयोगिता निर्धारित कीजिए। तो ये दोनों क्वेश्चन आपके एक ही हैं लेकिन इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट फाइव में। यूनिट फाइव आपकी कंप्लीट हो चुकी है। लास्ट यूनिट है आपकी यूनिट सिक्स। यूनिट सिक्स में देखते हैं आपके कौन कौन से क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे। ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट सिक्स का, निबंधात्मक परीक्षाओं के गुण दोष का विवे, विवेचन कीजिए तथा इनके सुधार हेतु सुझाव दीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट सिक्स का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यूनिट सिक्स का जो आपका इंपॉर्टेंट रहने वाला है वो आपका ये है, हिंदी भाषा में प्रयुक्त वस्तुनिष्ठ परीक्षण पदों का सोदाहरण वर्गीकरण कीजिए। तो ये क्वेश्चन आ सकता है या फिर ऐसे आ सकता है कि वस्तुनिष्ठ परीक्षण से क्या अभिप्राय है। तो ये ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं, दोनों इंपॉर्टेंट है काफ़ी यूनिट सिक्स के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपके इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका रहेगा ये वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये रहेगा, निदा, निदानात्मक शिक्षण से क्या अभिप्राय है? निदानात्मक शिक्षण एवं उपचारात्मक शिक्षण एक ही प्रक्रिया के दो पहलू हैं, इस कथन से आप कहाँ तक सहमत हैं, स्पष्ट कीजिए। यानी या फिर ऐसा आ सकता है कि निदानात्मक शिक्षण से क्या तात्पर्य है, ऐसे शॉर्ट में आएगा और ऐसा आएगा तो आपका लॉन्ग में आएगा, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन भी आपके यूनिट सिक्स के आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं Hindi Pedagogy के। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आपका इंपॉर्टेंट रहेगा यूनिट सिक्स में, वो आपका ये रहेगा, क्रियात्मक अनुसंधान के उद्देश्य एवं क्षेत्र का संक्षेप में वर्णन कीजिए। तो ये क्वेश्चन आपका भी इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट सिक्स का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये रहेगा, क्रियात्मक अनुसंधान के प्रमुख सोपान लिखे, यानी कि आपको इसके चरण लिखने हैं, स्टेप्स लिखने हैं, ये भी आपका इंपॉर्टेंट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहता है यूनिट सिक्स का, ये रहेगा आपका नेक्स्ट, हिंदी भाषा के मूल्यांकन की दृष्टि से वस्तुनिष्ठ परीक्षा के क्या दोष हैं, ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका रहेगा, मापन एवं मूल्यांकन में अंतर स्पष्ट कीजिए, ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है Hindi Pedagogy का यूनिट सिक्स का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये रहेगा, वस्तुनिष्ठ तथा निबंधात्मक परीक्षाओं का निर्माण उद्देश्य व प्रशासन के संदर्भ में तुलना कीजिए, ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा आपका इंपॉर्टेंट रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं यूनिट सिक्स का जो इंपॉर्टेंट रहेगा आपका वो आपका ये रहेगा, हिंदी में अच्छे मूल्यांकन की विशेषताएं बताइए, ये क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका इंपॉर्टेंट रहेगा वो आपका ये रहेगा, उपचारात्मक शिक्षण का अर्थ हिंदी शिक्षण के संदर्भ में बताइए या उपचारात्मक शिक्षण से क्या तात्पर्य है। ये क्वेश्चन आपके दोनों काफ़ी ज़्यादा आपके इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो आपके इंपॉर्टेंट रहेंगे यूनिट सिक्स में। यूनिट सिक्स आपकी कंप्लीट ही होने वाली है। जो इंपॉर्टेंट रहेगा नेक्स्ट वो आपका ये रहेगा, मूल्यांकन के उद्देश्य एवं महत्व पर प्रकाश डालिए। ये क्वेश्चन आपका यूनिट सिक्स का आपका इंपॉर्टेंट रहता है। तो यही थे आपके पूरे Hindi Pedagogy के जो कि मैंने बताए हैं। Hindi Pedagogy आपकी कंप्लीट हो चुकी है, तो ये यही आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, इनमें से ही आपका पूरा पेपर आपका हंड्रेड परसेंट आपको मिलने वाला है, ठीक है। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा जिससे कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज बिल्कुल भी मिस ना हो। अगर आप अदर पैड अदर Pedagogy के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको telegram group का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर ज्वाइन हो जाइए और अपनी मॉडल की PDF बनाकर मुझे सेंड कर दीजिएगा, तो मैं आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके Pedagogy के मैं आपके बता पाऊँगा, ठीक है। तो चलिए बने रहिएगा, चैनल से जुड़े रहिएगा, अपना ध्यान रखिएगा, अपने घर वालों का ध्यान रखिएगा। नमस्ते, tata, bye bye, thank you, धन्यवाद।